प्रधान मंत्री ग्राम सड़क योजना के जरिये गाओं को शहरन से जोड़कर उनका विकास किया जा रहा है दुर्ग जिले के ग्राम कोनारी से ग्राम निकुम तक प्रधान मंत्री सड़क बनाने के लिए यहां के ग्रामिनों को लाब मिल रहा है ग्रामिनों ने बताया कि प पच्छों को इसको जाने के लिए सीधा है, हार चीज का सीधा है। पहले बहुत कम था, आने जाने के लिए परस्तानी थी, दुरगतना का नौबात था। अब बन जाने से नहीं अच्छी सीधा है, और यहां के जन जिवस तहीं है। और यहां से अंडा ले जाना ले जाना है देली का, पहले बहुत तकलिफ था रोड में, क्या गिट्टी बिट्टी परो लिकला था, अंडा ले जाने में फूट तूट जाता था, बुरा बहुत तकलिफ था पहले। लेकिन जब से रोड बना अब बहुत अच्छा है, किल ले हो चुकी है कि छेट्ट के लोगों को सडद कबने से बहुत अधीफ पैदा है इस्कुली बच्छों को गण करहीं को सबीधा होती मैं हें उसके billions इसको प्यादा भी मुथ आधी पुरहा हैं प्हहले दिकते यह कि कच्छी सड़क होने की कारण आवागमन में परसानी होती थी, इस पूरावे बच्च को जाने में अस्विधा मावसुस होती थी, कई दुर घटनाए होने का भैरता था, इसलिए अब सड़क बनने से समस्त ग्राम मस्य को बहुत अदिक खायत ही। खरीब 4 करोड 12 लाग की लागत से बने इस सड़क की लंबाई लगभक 10.5 किलोमेटर है, जो ग्राम कोनारी से प्रारम होकर कई गाउं से गुजरती है। सड़क बन जाने से लोगों के लिए आवगमन तो सुलब होगा ही, साथ ही गंतवे तक पहुँचने का समय भी अब बचने लगा है।